जमीन चला जाएं जब जमीन चला गया तो जान भी चला जए तभी हम लोग यहां जो उठेंगे जब तक प्रबंदक हमारे मांग को लागू नहीं करते हैं तब तक हम लोगा मांग आंदलों जारी रहेगा जो हाथ नमस्कार और आप देख रहे हैं मनोज ब्लोगर 2M और यह देख सकते हैं हमारे बीच बहुत सारे ग्रामिन अभी हमारे साथ मोजूद है जो की GSW कोल ब्लोग जो की परवतपूर में रिचित है वह 12 तारीक को अभी गेट जाम होने जा रहा है और अनिश्चित कालिन क लिए जितने भी ग्रामिन के लोग है 10 किलोमीटर के दाइरे में सब लोग यहां पर आएंगे बारतारीक को गेट जाम करेंगे तो चलिए दादा लोग से अभी बात करने जा रहा है जो को बलोग जो माइन से चल रहा है तो क्या यह कोई पार्टी दुआरा जाम किया जा र यह जानम और अनिशितकाल के धारना इबनंगेड कि जाएंगे इसका और उद्देसी है जो एक है उनियन है और साथ में साथ अस्थानिये जो है बृजगार नोजुवान जो यह ग्रामिन जो है और प्रभावित छेत्र और साथी साथ जिसका जमीन गया है जमीन के अलावे भी जो लोग उहां काईरब थे और उसके अलावे भी जो नजवान अभी भी बेकार पड़े हुए हैं जो काम नहीं किये हैं और उहीं का लोग है उभी प्रभावित छेत्र है म ब्लास्टिंग हो रहा है तो यह है प्रावीत छेत्र जमीन नहीं के लिए प्रभावीत छेत्र है इसलिए यह अस्थानिये जो नोजवानों का जो ब्रोजगार संगर समीति बनाया गया है कि तमाम किसिम का लोग किसमका अफूएर पेट की लड़ाएं और यह дав primary खुत होकर जो बहल में उत्तव लगा है और उससे सारा डरिफ्ट जो यह बन्य लें के चला जाएगा और यहां के लोगों को रोजगार के नाम पर ज्हांसा देकर जायाएगा अईसा कदापी नहीं होने दिया जाएगा इसलिए ये तमाम अस्थान ये लोगों का एक जूठता और साथी साथ जो काहिड़त मैदूर थे पहले दोहजार लोग ये दोहजार काहिड़त मैदूर भी इसमें सामिल है क्योंकि जिस समय अलोक्तिस्टिल कमपणी थे अलोक्तिस जिस डावलू को अस्थाई रुप से लिज मिल चुका है और जबकि कमपणी यहां का लोगों को बेकुप बना रहा है कि लीज नहीं मिला है लीज जैसे राइटिंग में दे चुका था कि हमको खननन पट्टा लीज नहीं मिला है और इन्होंने जो है कि अभी तक जो है यह नहीं कि ०ो नहीं किया और फृए घे का लोगों के लोगों को छोड़ कर पूरे जो लोगा है और पुर जहर gefंग का भी कादूगा होगा तो हो सकता है लेकिन जादे तरफ बाहर का है जो स्थानीय लोगों को रखा गया था अस्थानी लोग भी सीक्रिटी गाड ने दिया जाए तो पहले थे अभी कुछ अधुनाम मत्र कुछ लोग है वह विद्धम से कंपणी अभी तक नीयों किसी को ने दिया जो पहले पुछ लोग थे डायेट कंपणी में थे यहीं वे यह आदमी को कंपणी में रखा कूछ आदमी को माइण्ट्रीश में दिया है और उसमें भी सही पेमेंड नहीं मिल रहा है तिन-तिन मेहना हो गया तक उसको प्यमिन ने मिला ऐसा पहिस्तिति है दूसरी बात है कि यहां का लोगों पर विभिन्न तरह का मने जूट मुटका यह परिशान करका रखा यह परिशानी इसलिए कर चुका है कि मालों अगल पगल में जारी या जंगल लगणी चुनने के लिए जाते हैं गोठा कर उ यहां का लोगों को नियोजन का गारेंटी करना होगा तभी जाकर यह जान चला जाए जब जमीन चला गया तो जान भी चला जाए तब हम लोग यहां से उठेंगे दूसरा इसके अलाविया और हमारे पास कोई रास्ता बचा नहीं तो क्या दादा क्या लग रहा है बारात को सभी मजदूर्य मजवा सत्यों को एक जुटता होने के हम अपिल करते हैं सभी को मेरा जोहार रहेगा यह अंदलोन संग्विधानिक अंदलोन है जब तक पचातर परपिसद इस्थानिय भिरोजगार मजदूरोय एवं रहतों को आरक्षन नियोजन नहीं मिलेगा तब तक हम लोग अंदलोन जारी रखेंगे हम लोग साथ सुत्री मांग को लेकर जब तक हमारे मांगे पूरी नहीं होगा हम लोग अंदलोन जारी रखेंगे यह जब तक हम लोग एक जुटता इसलिए हुए है क्योंकि जब तक हम लोग union नहीं बनाएंगे तब तक हम लोग कुछ भी सफल नहीं हो पाएंगे कुछ भी पाने के लिए क्रांती कारी जोस होना जरूरी है और जितने भी जुबा साती है आज हम लोग सब बेरोजगार हैं, बेरोजगार के कारण ही हम लोग आज एक जूट हो रहे हैं, सभी साफिल करते हैं एक जूटता हो और जुबा जागे तो देशा आगे, जुबा को आगे आना होगा, जब तक हम लोग यहां बेरोजगारी दूर नहीं होगा, तब तक हर छे भी दानिक है हम लोगा हाक है हाक अगर मांगने से नहीं मिलता तो छिनना पड़ता है और एहीं हम अपिल करते हैं जितने भी जैस डवलूप प्रवतपुर के आसपास 10 किलोमीटर के दारे में जो भी गाउं आते हैं हम लोग सहर गाउं में जाकर जन संपर्ख चला रहे हैं औ जो हम लोगा मांगे हैं सारवजनिक है आने वाले भविस के लिए हैं इसलिए सबी आएं और एक जुटता होकर काईज करों को और निश्चीत का लिन धर्ना जो 12 फरवरी दो है चोबिस को जेस डवलूप प्रवक पूर कोल ब्लोक में होने जा रहा है हम लोग कोल ब्लोक प करने जा रहे हैं अगर माली पूलीस परशाशन अब लोगों को उठा लेता है अगर केस ठोक देता है तो क्या किजेगा तो देखें जो पुलीस परशाशन का जो में जो हता है जो होता है जो पूरा बिधी ब्यवस्ता को नियंतन करते हैं और अलग जैज होता है अलुसी अ महदय का जाजमेंट है उसी अस्डियो महदय ने जाजमेंट दिये हैं उसमें कि परबत्पुर कोल बलग में 2000 काहिरत मैदुरों को और अस्थानीय ब्रोचगार नोजवानों को सभी को जो भी कमपणी रहेंगे उसको रखना होगा यह जाजमेंट जो हमारे माने नियालाई ज बना चाहिए कमपणी पर क्योंकि हम तुरु सधान अद्में है लेकिन यह अगर कमपणी अगर हिधन से करती है तो परसासन खुछ समझे इस विशय को सही कर रहे है गलत कर रहे हैं कि परसासनिक दिश्टिकों से भी यह डिमांड है कि जाज है लडाई जाज है कि उसका सार कि पीच में हुआ उसके बाद धना प्रभारी बंगडियां है अमलाबाद है तमाम असपास के यतने थना परभाई थे सब का पीच में यह जजमेंट आया है कि दो हज्जार काहिरत मेदरों को अस्थानी को लोगों को रखना है तो उठानी का सवाल ही नहीं पैदा हो रहा ह यह तो पसासन कभी इसमें कोर्परेट करना चाहिए यह हर हाल में यह डिमांड को एक्षप करना चाहिए शाथी साथ जितना जल्द जल्द इन लोगों को नियो जंद देना चाहिए अगर मान लीजे आप लोग वह बारता को आप लोग के पक्ष में नहीं लेते हैं अगर हम लोग के लिए किसे लिए यह जाम रकिए जब तक को राइटिंग में लिखिद रूप सेरी अन्योजेन के रूप में नहीं देन तब तक यह लगातर चलता रहेगाँ क्यों भी सोगनता यह हमारा यह है जोहार जादा जोहार जिह